Ye Jo India Hai Na, ये तूफान नूपुर की चपेट में आ गया है। 26 मई को BJP की राष्ट्रीय प्रवक्ता nupur sharma ने एक न्यूज चैनल पर पैगंबर मोहम्मद का अपमान किया। देश के मुसलमान इसको लेकर नाराज थे, लेकिन जैसा कि अनुमान था कुछ नहीं हुआ। 1 जून को BJP के दिल्ली मीडिया प्रमुख नवीन कुमार जिंदल ने भी एक ट्वीट में हजरत मोहम्मद का अपमान किया। फिर से कुछ नहीं हुआ। लेकिन 4 जून के बाद से कतर, यूएई, कुवैत, ईरान, इराक, सऊदी अरब, इंडोनेशिया, बहरीन, लीबिया, जॉर्डन, मालदीव्स, यहां तक कि पाकिस्तान, तालिबान, टर्की, मलेशिया, एक के बाद दूसरे देश ने विरोध किया, वो भी कड़े शब्दों में। भारत के राजदूतों को बुला बुलाकर डांटा गया। आखिरकार 5 जून को टिप्पणी के पूरे 10 दिन बाद nupur sharma को निलंबित और जिंदल को BJP से निष्कासित कर दिया गया। लेकिन बहुत देर हो चुकी थी, तूफान नूपुर अपना काम कर चुका था। Ye Jo India Hai Na, उसके पास पिछले कुछ दिनों के ड्रामा को लेकर कई सवाल हैं। पहला, nupur sharma की टिप्पणियों और उनके सस्पेंशन के बीच 10 दिनों का अंतर क्यों? दुख की बात है कि इसका जवाब बहुत सरल है, क्योंकि हमारे अपने करोड़ों मुस्लिम नागरिकों की भावनाओं को हम महत्व नहीं देते। हमने तभी जवाब दिया जब मुस्लिम राष्ट्र, जब विदेशों में मुसलमान नाराज हुए, जब विदेश में हमारी छवि धूमिल हुई, जब इसके राजनीतिक और आर्थिक दुष्परिणाम साफ दिखने लगे। फरहान अख्तर का ये ट्वीट भारत के मुसलमानों की निराशा को दर्शाता है। nupur sharma के बयान वापस लेने के बाद उन्होंने कहा, जबरदस्ती में मांगी गई माफी कभी दिल से नहीं मांगी जाती। इसी से अगला सवाल उठता है, BJP ने nupur sharma और जिंदल को सजा क्यों दी? क्योंकि खाड़ी के देश काफी ज्यादा मायने रखते हैं। भारत का 60% तेल मध्य पूर्व देशों से आता है। लगभग 1 करोड़ भारतीय गल्फ में रहते हैं, काम करते हैं। मजदूर, nurse, driver, technician, doctor, banker, businessman, और ये हर साल लगभग 55 बिलियन डॉलर भारत भेजते हैं, जो हमारी अर्थव्यवस्था का एक बड़ा हिस्सा है। यूएई, अमेरिका और चीन के बाद भारत का तीसरा सबसे बड़ा व्यापार का भागीदार है। सऊदी अरब और इराक चौथे और पांचवें नंबर पर हैं। सालाना भारत का इन देशों के साथ 150 बिलियन डॉलर का व्यापार होता है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि BJP के प्रवक्ताओं को या तो यह सब पता नहीं था या फिर उन्हें इस बात की परवाह नहीं थी कि किसी दिन समाचार चैनलों पर उनके लगभग हर दिन दिए जाने वाले हेट स्पीच की कीमत भारत को चुकानी होगी। अभी भी इन प्रवक्ताओं को हटाना खाड़ी देशों की नाराजगी को कम करने के लिए एक रणनीतिक चाल की तरह ज्यादा दिख रही है, ना कि इस बात को स्वीकार करना कि हमारे सामाजिक और राजनीतिक ताने बाने में कुछ गहरी खराबी है। एक और सवाल जो कई लोग पूछ रहे हैं, BJP की गलती का भुगतान देश क्यों दे रहा है? भारत माफी क्यों मांग रहा है? खाड़ी में भारतीय राजदूत इस रायते को क्यों समेट रहे हैं जबकि पैगंबर मोहम्मद का अपमान करने वाले दो BJP प्रवक्ता थे? सवाल वाजिब है। मिडिल ईस्ट में भारत की विदेश नीति, खाड़ी देशों के साथ हमारे सफल संबंध, आर्थिक संबंध, सांस्कृतिक संबंध दशकों की नीतियों और मेहनत का परिणाम है। इन रिश्तों पर खुद मोदी ने मेहनत की है। तो क्या यह उचित है कि BJP का कोई प्रवक्ता रिश्तों की इस जमा पूंजी को एक झटके में खराब कर दे? नहीं, लेकिन ऐसा ही हुआ है। एक और सवाल पूछा जा रहा है कि कतर में भारत के राजदूत ने nupur sharma और नवीन जिंदल की टिप्पणी को फ्रिंज एलिमेंट के विचार क्यों कहा? क्या BJP के राष्ट्रीय प्रवक्ता और दिल्ली BJP के मीडिया हेड को फ्रिंज एलिमेंट कहा जा सकता है? nupur sharma का ट्विटर अकाउंट मोदी जी, राजनाथ सिंह, नितिन गडकरी और अन्य बड़े नेता फॉलो करते हैं। नवीन कुमार जिंदल को दिल्ली BJP के सभी नेता फॉलो करते हैं। और फिर राष्ट्रीय प्रवक्ता का अर्थ क्या है? इसका मतलब है कि nupur sharma राष्ट्रीय स्तर पर BJP के लिए बोलती हैं। उनके विचार, उनके शब्द BJP के विचार और शब्द हैं। सो जी नहीं, nupur sharma और जिंदल फ्रिंज एलिमेंट नहीं है। और इससे जुड़ा एक और सवाल है, फ्रिंज या नॉन फ्रिंज, क्या वास्तव में भारत में हेट स्पीच से निपटने के लिए कोई योजना है? सीधा जवाब, हमें ऐसी कोई योजना नहीं दिखती। कुछ भी हो, फ्रिंज वाले हो या पार्टी के प्रवक्ता, समाचार चैनल हो या चुनावी भाषण या धर्म संसद, देश भर में हेट स्पीच हाल के दिनों में बढ़ती जा रही है। मुसलमानों को मारने, मुस्लिम महिलाओं के बलात्कार, देश के कानून को अनदेखी करने की बात बार-बार सुनी जाती है। बुलडोजर राज से लेकर धर्मांतरण विरोधी कानून तक, जिन्हें हम संविधान के खिलाफ मानते हैं, मुख्यमंत्रियों का माइनॉरिटीज को परेशान करने के लिए आपसी होड़, हर तरह से नफरत केवल बढ़ रही है। और दुनिया ये नहीं देख रही है कि कौन फ्रिंज है, कौन नॉन फ्रिंज है। उन्हें यति नरसिंहानंद और nupur sharma की कट्टरता के बीच अंतर नहीं दिखता। आश्चर्य की बात यह है कि जहां BJP ने nupur sharma को सस्पेंड किया, वहीं नरसिंहानंद ने nupur sharma की तारीफ की है।
अभी जो nupur sharma के साथ उन्होंने किया, ये उनकी गलती नहीं है, ये भारत के कायर नेता।
जो इस्लाम के जिहाद से कुछ डर गए हैं और कुछ बिक गए हैं, उनके कारण आज हमारी ये दुर्गति है।
BJP के नेताओं को बार-बार ताना मारने के बावजूद, नफरत फैलाने के लिए कई एफआईआर दर्ज होने के बावजूद नरसिंह आनंद आजाद घूमते हैं। ये दिखाता है कि हम वास्तव में नफरत के खिलाफ कुछ नहीं कर रहे हैं। Ye Jo India Hai Na, यहां जब तक मुस्लिमों को टारगेट करना चुनावी रणनीति का अहम हिस्सा बना रहेगा, हिंदू खतरे में है और ये सब मुसलमानों के कारण है, हम पार्टी के प्रवक्ताओं को भारत के मुसलमानों को बार-बार निशाना बनाते हुए देखेंगे। सोच ऐसी ही लगती है, अगर इससे हमें चुनाव में सफलता मिलती है तो ये करना जरूरी है, जायज है। हाँ, मुस्लिम देशों को ऐतराज हो सकता है, लेकिन उस नुकसान को विदेश मंत्री और भारत के राजदूत किसी तरह से संभाल लेंगे। इस मामले में भी मुझे लगता है सरकार की यही उम्मीद है। और अगर nupur sharma कुछ ही महीनों में टीवी पर वापसी कर लेती हैं तो हैरान मत होइएगा।